फ्रेंड्स, तो चलिए आज के जीके जीएस के क्वेश्चन को देखते हैं। क्या है हमारा क्वेश्चन। तो हमारा पहला क्वेश्चन है आज का, किसने 26 बार ऑस्कर पुरस्कार जीता है? ऑप्शंस हैं Charlie Chaplin, Walt Disney, Akira Kurosawa या इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर है ऑप्शन बी वाल्ट डिज्नी ने 26 बार ऑस्कर पुरस्कार जीता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, लाइफ डिवाइन पुस्तक किसने लिखी है? ऑप्शन है M K Gandhi, Rabindranath Tagore, S Radhakrishnan या श्री अरविंदो। तो सही आंसर है ऑप्शन डी आपका श्री अरविंदो ने लाइफ डिवाइन पुस्तक लिखी है। क्वेश्चन नंबर तीन है, जयपुर की स्थापना कब की गई थी? ऑप्शन है सत्रह सौ ईस्वी, सत्रह सौ पंद्रह ईस्वी, सत्रह सौ पच्चीस ईस्वी या सत्रह सौ पैंतीस ईस्वी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी सत्रह सौ पच्चीस ईस्वी। जयपुर की स्थापना सत्रह सौ पच्चीस ईस्वी में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि स्थल कहाँ स्थित है? ऑप्शन है मंडला, मांडू, जबलपुर या ग्वालियर। सही आंसर है ऑप्शन डी ग्वालियर में। महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि स्थल ग्वालियर में है। अगला क्वेश्चन है, पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की? ऑप्शन है उदयन, बिंबिसार, अशोक या महाजनपद। सही आंसर है ऑप्शन ए उदयन ने। पाटलिपुत्र की स्थापना उदयन ने की। अगला क्वेश्चन, भारतीय मौसम वेधशाला कहाँ स्थित है? ऑप्शन है नागपुर, नासिक, सूरत या पुणे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी पुणे में। भारतीय मौसम वेधशाला पुणे में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत में कितने राष्ट्रीय राजमार्ग हैं? ऑप्शन है पाँच सौ निन्यानवे, चार सौ अठहत्तर, नौ सौ अठहत्तर या पाँच सौ सड़सठ। तो सही आंसर है ऑप्शन है पाँच सौ निन्यानवे। भारत में कुल पाँच सौ निन्यानवे राष्ट्रीय राजमार्ग हैं। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर को ऑफ करने का शॉर्टकट की क्या है? ऑप्शन है control plus A, control plus C, alt plus F four या शिफ्ट प्लस ए। तो सही आंसर है option C alt plus F four. Computer को ऑफ करने का शॉर्टकट की अल्ट प्लस एफ फोर है। क्वेश्चन नंबर नौ है, शिगमो बसंत उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? ऑप्शन है बिहार, गोवा, मणिपुर या गुजरात। तो सही आंसर है ऑप्शन बी गोवा में। शिगमो बसंत उत्सव गोवा राज्य में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, पोबितोरा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? ऑप्शन है ओडिशा, असम, राजस्थान या हरियाणा। सही आंसर है ऑप्शन बी असम में। पोबितोरा वन्यजीव अभ्यारण्य असम में है।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, माउंट आबू हिल स्टेशन किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? ऑप्शन है अरावली, विंध्याचल, सतपुड़ा या काराकोरम। सही आंसर है आपका option A Aravalli. Mount Abu hill station Aravalli पर्वत श्रेणी में स्थित है। ऑप्शन ए सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह है, चूहों के नाम से विख्यात मंदिर कौन सा मंदिर है? ऑप्शन है लिंगराज मंदिर, बृहदेश्वर मंदिर, करनी माता मंदिर या राजा रानी मंदिर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी करनी माता मंदिर जो है वो चूहों के नाम से विख्यात मंदिर है। ऑप्शन सी सही आंसर है करनी माता मंदिर। क्वेश्चन नंबर तेरह है, किसे उत्तर प्रदेश में मंदिरों के शहर के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन है वाराणसी को, मथुरा को, अयोध्या को या सहारनपुर को। तो सही आंसर है ऑप्शन ए वाराणसी को। उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर को मंदिरों का शहर जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, अंकारा किस देश की राजधानी है? ऑप्शन है युगांडा की, अजरबैजान की, तुर्की की या पोलैंड की। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी तुर्की की। अंकारा तुर्की देश की राजधानी है। ऑप्शन सी सही आंसर है। लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, डलहौजी पर्वतीय सैरगाह कहाँ अवस्थित है? ऑप्शन है उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम या जम्मू कश्मीर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश। डलहौजी पर्वतीय सैरगाह हिमाचल प्रदेश में अवस्थित है। इसी तरह के इंपॉर्टेंट जी के जी एस के और वीकली करंट अफेयर के क्वेश्चन को जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।